नमस्कार, din bhar ki khabaron में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ राखी लांबा। आज इस बुलेटिन में बात होगी संसद में सड़क तक मोदी सरकार के घेराव की, बजट सत्र में हुए कामकाज की बात करेंगे, अडानी के मामलों में राहुल के उठाए हुए सवालों की, इतिहास को लेकर जयराम की सिंधिया पर निशाने की, जानेंगे bjp के स्थापना दिवस पर क्या बोले हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, बिहार एमएलसी चुनाव में क्या रहे परिणाम और बुलेटिन के आखिर में बात करेंगे आरबीआई से मिले झटके की। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर। supreme court ने मणिपुर हाई कोर्ट को भेजा अवमानना का नोटिस। supreme court में जस्टिस एम आर शाह ने की टिप्पणी, ये बेहद दुर्भाग्यपूर्ण कि हाई कोर्ट हमारे आदेश समझ ही नहीं पाया, अपने आप को मान रहा है supreme court से बड़ा। अनिल एंटनी के bjp में शामिल होने को एके एंटनी ने बताया गलत फैसला, कहा बेटे के फैसले से मुझे दुख। दिल्ली के पूर्व मंत्री सत्येंद्र जैन को नहीं मिली जमानत, कोर्ट ने की सख्त टिप्पणी, सबूतों से छेड़छाड़ कर सकते हैं आप नेता। तेजी के साथ बंद हुआ शेयर बाजार, सेंसेक्स 144 अंकों की तेजी के साथ 59,833 अंकों पर हुआ बंद। निफ्टी 42 अंकों की तेजी के साथ 17,599 अंक पर हुआ बंद। तो ये थी सुर्खियां और अब बात करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर की। बजट सत्र में ना तो किसी मुद्दे पर चर्चा हुई और ना ही सवाल जवाब, सिर्फ हंगामा मचा रहा। ना तो विपक्ष की मांग सरकार ने मानी और ना ही बीच का रास्ता निकालने की ज्यादा कोशिश की गई। जैसे सरकार ही चाहती हो कि सदन ना ही चले। सदन में चर्चा नहीं हुई, लेकिन सड़क पर अब विपक्ष सरकार को घेर रहा है। तो कैसे संसद से सड़क तक विपक्ष ने सरकार को घेरा है, रिपोर्ट में देखें।
संसद का बजट सत्र समाप्त हो गया है। गुरुवार को आखिरी दिन था। इसके साथ ही संसद अनिश्चित काल के लिए समाप्त हो गई। इस सत्र में किसी मुद्दे पर कोई चर्चा नहीं हुई, सिर्फ हंगामा चलता रहा। विपक्षी सदस्यों को सदन में बोलने का मौका नहीं मिला तो उन्होंने अपनी ताकत सड़क पर दिखाई। संसद ठप हुई तो कांग्रेस की अगुवाई में विपक्षी दलों ने संसद से विजय चौक तक तिरंगा मार्च किया। इस दौरान सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे समेत विपक्ष के कई नेता मौजूद रहे। इस तिरंगा यात्रा का मकसद सरकार को संदेश देना था कि विपक्ष अदानी के मुद्दे को नहीं छोड़ेगा। तिरंगा यात्रा के दौरान विपक्षी नेता हाथों में तिरंगा थामे सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते नजर आए। इस दौरान कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि सरकार अपने परम मित्र अडानी को बचाने के लिए जेपीसी नहीं बना रही है।
देशों के प्रधानमंत्रियों से या वहां के बिजनेसमैन से या वहां के मंत्रियों से मुलाकात की है और आपके वजह से उनको कौन सा ऑर्डर मिला, कैसा मिला, ये सारे डिटेल यहां पर चर्चा होना चाहिए।
इसीलिए हम जेपीसी की मांग कर रहे थे, जॉइंट पार्लियामेंट कमेटी की।
तो विपक्ष के विरोध ने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला की चाय पार्टी भी खराब कर दी, क्योंकि 12 विपक्षी दलों ने उनकी चाय पार्टी का भी बहिष्कार कर दिया, जो उन्होंने शाम को रखी थी। तो साफ है कि कांग्रेस ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। भले ही सदन में सरकार ने चर्चा न कराई हो, लेकिन अब सड़क पर इसे लेकर चर्चा कराने की तैयारी कांग्रेस और विपक्षी दलों ने कर ली है।
संसद में चर्चा तो नहीं हुई, लेकिन सरकार को जो भी विधेयक पास कराने थे वो उसने आसानी से करा लिए। पिछले कुछ सालों से संसद की यही परंपरा बनती जा रही है कि हंगामे के बीच विधेयक आते हैं और ध्वनि मत से पास करा लिए जाते हैं। कुछ ऐसा ही इस बार के सत्र में हुआ। तो सदन में कितना कामकाज हुआ है, रिपोर्ट में देखें।
बजट सत्र तो खत्म हो गया है, लेकिन ऐसे में सवाल ये उठता है कि इस बार के हंगामे में दोनों सदनों में काम कितना हुआ, क्योंकि पक्ष और विपक्ष के हंगामे के बीच कार्यवाही स्थगित होती रही। इस बार के बजट सत्र में ज्यादातर हंगामा ही हुआ। संसद की शुरुआत से ही हंगामा शुरू हो गया था। हालाँकि दोनों सदनों की कार्यवाही को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया है। जहां तक लोकसभा की बात है तो इस बार लोकसभा की कार्यवाही केवल 45 घंटे 55 मिनट ही चल पाई। इस सत्र के दौरान सिर्फ छह विधेयक पारित हुए और आठ सरकारी विधेयक को पुनः स्थापित किया गया। ये जानकारी लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने दी है। उन्होंने कहा कि लोकसभा के ग्यारहवें सत्र के दौरान सदन की 25 बैठकें हुई, जो लगभग 45 घंटे 55 मिनट तक चलीं। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर सदन में 13 घंटे और 45 मिनट तक चर्चा हुई और इसमें 143 सदस्यों ने हिस्सा लिया। सत्र के दौरान 2799 पत्र सभा पटल पर रखे गए। लोक महत्व के कुल 133 मामले उठाए गए। नियम 377 के अधीन कुल 436 मामले लिए गए। वित्त मंत्री द्वारा केंद्रीय बजट 1 फरवरी को पेश किया गया। केंद्रीय बजट 2023-24 पर सामान्य चर्चा 14 घंटे 45 मिनट तक चली। वाद विवाद में 145 सदस्यों ने भाग लिया और वित्त मंत्री ने चर्चा का उत्तर दिया। तो वहीं अगर राज्यसभा की बात करें तो राज्यसभा में 31 घंटे से थोड़ा ही अधिक कामकाज हुआ। राज्यसभा के कुल समय का मात्र 24 प्रतिशत ही कामकाज हो पाया। विपक्ष के हंगामे और नारेबाजी के बीच ही सभापति जगदीप धनखड़ ने प्रोडक्टिविटी को लेकर रिपोर्ट पढ़ी और इसके बाद राष्ट्रीय गीत की धुन बजी। इसके बाद सदन की कार्यवाही अनिश्चित काल के लिए स्थगित करने की घोषणा आसन की ओर से कर दी गई। सभापति ने कहा कि हमें सदन के निराशाजनक प्रदर्शन पर विचार करना होगा और कोई रास्ता निकालना होगा।
हंगामे में भी सरकार ने अपना काम करा लिया। दूसरी ओर विपक्ष सिर्फ सवाल उठाता रह गया, लेकिन सवालों के जवाब नहीं मिले और संसद स्थगित हो गई। सदन भले ही स्थगित हो गया हो, लेकिन सवाल अभी भी वही बने हुए हैं और राहुल गांधी ने एक बार फिर से सवाल उठा दिए हैं। इस बार मामला देश की सुरक्षा से जुड़ा हुआ है, निशाने पर एक बार फिर से अडानी है। तो क्या है सवाल, रिपोर्ट में देखें।
भारत और चीन के बीच लगभग पिछले तीन साल से तनातनी चल रही है। एलएसी पर तनाव है, लेकिन दोनों देशों के बीच व्यापार जमकर बढ़ रहा है। भारत में चीनी सामान का आयात बढ़ता जा रहा है और साथ साथ चीनी हस्तक्षेप भी बढ़ रहा है, जो अब एयरपोर्ट, रेलवे और सी पोर्ट तक पहुंच गया है। राहुल गांधी ने एक रिपोर्ट ट्वीट करते हुए सवाल किया, पीएमसी प्रोजेक्ट, प्रधानमंत्री चीनी प्रोजेक्ट्स।
भारत के महत्वपूर्ण बंदरगाहों, हवाई पट्टियों, रेलवे पटरियों और बिजली लाइनों का निर्माण और नियंत्रण एक चीनी कंपनी द्वारा क्यों किया जा रहा है? और बाद में इसी मामले पर कांग्रेस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मोदी सरकार को घेरा। कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने कहा कि पीएमसी कंपनी के मालिक चीनी नागरिक हैं। ये चीनी कंपनी है, लेकिन अडानी ग्रुप के साथ इसका समझौता है। अडानी के जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हैं, सभी ये चीनी कंपनी ही संभालती है। यहाँ तक कि इसका कामकाज भी अडानी के ऑफिस से ही होता है। आज मोदी सरकार ने देश की पूरी सुरक्षा चीन के हाथों में सौंप दी है। एयरपोर्ट, सीपोर्ट और रेलवे सभी में चीनी कंपनियां काम कर रही हैं। ये देश की सुरक्षा से जुड़े हुए हैं और मोदी सरकार की नीतियों के चलते चीन यहां तक पहुंच चुका है। सुप्रिया श्रीनेत ने कहा कि एक तरफ पीएम नरेंद्र मोदी चीन के राष्ट्रपति के स्वागत में रेड कारपेट बिछाते हैं, तो दूसरी तरफ चीनी उद्योगपति बेहद संवेदनशील स्थानों पर भी पहुंच जाते हैं। ये सब अदानी और मोदी की दोस्ती के चलते हो रहा है।
क्या अडानी ग्रुप के सहारे देश के संवेदनशील क्षेत्र में पहुंच चुका है चीन? इस सवाल का जवाब हर कोई जानना चाहता है। कांग्रेस ने जो सवाल उठाए हैं उसका जवाब सरकार की ओर से शायद ही आए, उल्टे सवाल ही आ सकते हैं। जैसे ही ज्योतिरादित्य सिंधिया ने राहुल गांधी पर सवाल उठाए थे, लेकिन सिंधिया को जयराम रमेश ने इतिहास पढ़ा दिया। पूरा मामला क्या है, रिपोर्ट में देखें। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने राहुल गांधी पर सवाल उठाए तो कांग्रेस की ओर से जमकर पलटवार हुआ। कांग्रेस के तमाम नेताओं ने सिंधिया की कांग्रेस से गद्दारी को याद दिलाया। जयराम रमेश ने तो सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता का एक अंश ट्वीट करते हुए सिंधिया को जमकर घेरा। जयराम रमेश ने कहा कि क्या ज्योतिरादित्य सिंधिया झांसी की रानी पर सुभद्रा कुमारी चौहान की अमर कविता भूल गए हैं? अंग्रेजों के मित्र सिंधिया ने छोड़ी राजधानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी की रानी थी। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की किताब ग्लिम्पसेज ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री के सहारे जयराम रमेश के ट्वीट का जवाब दिया। ज्योतिरादित्य सिंधिया ने लिखा, कविताएं कम और इतिहास ज्यादा पढ़ें। इस प्रकार मराठों ने दिल्ली का साम्राज्य जीता। मराठा ब्रिटिश वर्चस्व को चुनौती देने के लिए बने रहे, लेकिन मराठा शक्ति ग्वालियर के महाराज सिंधिया की जान जाने के बाद टुकड़े टुकड़े हो गई। सिंधिया ने नेहरू की किताब का जिक्र किया तो जयराम रमेश सावरकर को ले आए और सिंधिया को जवाब दिया। जयराम रमेश ने लिखा, इतिहास की कोई भी किताब उठा लीजिए, अठारह सौ सत्तावन में झांसी की रानी के साथ गद्दारी के मुद्दे पर सभी इतिहासकार एकमत है। आपके नए भगवान सावरकर ने भी अपनी किताब अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्र समर में लक्ष्मीबाई, तात्या टोपे और अन्य लोगों के साथ सिंधिया की गद्दारी का जिक्र किया है। इतिहास आप पढ़िए। साफ है, इतिहास की लड़ाई में bjp खुद ही फंसती जा रही है। बात इतिहास की चल रही है तो आज यानी 6 अप्रैल का दिन bjp के लिए ऐतिहासिक दिन है। आज के ही दिन 1980 में bjp पार्टी की स्थापना हुई थी और पार्टी ने अपने स्थापना दिवस पर देश भर में कार्यक्रम किए।
इस दौरान पीएम मोदी ने पार्टी के इतिहास से लेकर वर्तमान तक पहुँचने की घटना को याद किया। इसके साथ ही कांग्रेस पर निशाना साधा। तो क्या कहा है प्रधानमंत्री ने, रिपोर्ट में देखें। भारतीय जनता पार्टी अपना चवालीसवां स्थापना दिवस मना रही है। इस अवसर पर देश भर में कई कार्यक्रम आयोजित किए गए। इस दौरान पीएम मोदी ने पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कांग्रेस समेत तमाम विपक्षी दलों पर भ्रष्टाचार और परिवारवाद को लेकर जमकर निशाना साधा। इसके साथ ही bjp कार्यकर्ताओं को अति आत्मविश्वास से बचते हुए देश के हर नागरिक का दिल जीतकर भाजपा को इक्कीसवीं सदी भविष्य की पार्टी बनाने का मंत्र दिया। पीएम मोदी ने देश की आजादी के साल उन्नीस सौ सैंतालीस का जिक्र करते हुए कांग्रेस को घेरा और कहा कि सन उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेज भले ही चले गए हों, लेकिन जनता को गुलाम रखने की मानसिकता यहीं पर कुछ लोगों के जहन में बोकर चले गए और यहीं छोड़ गए। इसलिए आजादी के कई सालों बाद भी देश में एक ऐसा वर्ग है जो खूब फल फूल रहा है, जो सत्ता को अपनी जन्मजात हक समझता है। इन लोगों की बादशाही मानसिकता ने देश की जनता को हमेशा अपना गुलाम माना। 2014 में इसी शोषित वर्ग ने अपनी आवाज बुलंद की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने इतिहास को याद दिलाते हुए कहा कि भाजपा वो पार्टी है जिसके लिए राष्ट्रीय सदा सर्वोपरि रहा है। एक भारत श्रेष्ठ भारत जिसकी आस्था का मूल मंत्र रहा है। जब जनसंघ का जन्म हुआ था तो हमारे पास न ज्यादा सियासी अनुभव था और न ही साधन, न संसाधन थे, लेकिन हमारे पास मातृभूमि के प्रति भक्ति और लोकतंत्र की शक्ति थी। पीएम मोदी कांग्रेस पर निशाना साध रहे हैं, लेकिन उनकी पार्टी इस समय मुश्किल में दिखाई दे रही है। बिहार में हुए एमएलसी चुनाव के नतीजे आ गए हैं, जिसमें bjp को जबरदस्त झटका लगा है। तो क्या है चुनाव का परिणाम, रिपोर्ट में देखें। बिहार में पाँच एमएलसी सीटों के लिए हुए चुनाव में bjp को करारा झटका लगा है। पाँच में से एक सीट पर उसके उम्मीदवार की जमानत जब्त हो गई है, तो एक पर उसका उम्मीदवार तीसरे स्थान पर चला गया। पाँच में से चार सीटों के परिणाम घोषित हो चुके हैं, जिसमें से महागठबंधन को दो सीटों पर जीत मिली है, जबकि bjp और अन्य के हिस्से में एक एक सीट आई है। पांचवी सीट पर भी महागठबंधन को बढ़त मिली हुई थी और महागठबंधन का उम्मीदवार जीत के करीब था। जिन चार सीटों के परिणाम घोषित हो चुके थे, उसमें सारण स्नातक सीट पर जेडीयू के उम्मीदवार वीरेंद्र नारायण यादव bjp के महाचंद्र प्रसाद सिंह को पाँच हजार नौ सौ इक्यावन मतों के अंतर से हरा चुके हैं। वीरेंद्र को बत्तीस हजार दो सौ उनचास और महाचंद्र को छब्बीस हजार दो सौ अट्ठासी वोट मिले। सारण शिक्षक सीट पर प्रशांत किशोर समर्थित कैंडिडेट अफाक अहमद ने जीत दर्ज की। गया शिक्षक सीट पर bjp के जीवन कुमार ने जेडीयू के संजीव श्याम सिंह को हराकर सीट पर अपना कब्जा जमा लिया, जबकि गया की स्नातक सीट पर पहली वरीयता के वोटों में फैसला नहीं हो पाया। पहली वरीयता के वोटों में आरजेडी के पुनीत सिंह को बढ़त मिली हुई थी। कोसी शिक्षक सीट पर जेडीयू के डॉक्टर संजीव कुमार सिंह ने बड़ी जीत हासिल की है। यहाँ bjp उम्मीदवार की जमानत तक जब्त हो गई। चुनाव परिणाम से महागठबंधन में खुशी दिखाई दे रही है, तो एक सीट पर जमानत जब्त होने और एक पर तीसरे स्थान पर पहुँच जाने से bjp कैंप में निराशा दिखाई दे रही है। और बुलेटिन के आखिरी में बात आरबीआई की। आरबीआई की बैठक में रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया गया। इस खबर को सुनकर लोग खुश हुए, लेकिन इस दौरान आरबीआई गवर्नर ने जो संकेत दिए हैं उससे लोगों को आने वाले समय में बड़ा झटका लग सकता है। ऐसे क्या संकेत दिए हैं आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने, रिपोर्ट में देखें।
रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ब्याज दरों में इस बार कोई बदलाव नहीं किया है। आरबीआई ने रेपो रेट बिना बदलाव किए हुए इसे छह दशमलव पचास फीसदी पर बरकरार रखा है। 6 अप्रैल को आरबीआई ने जैसे ही रेपो रेट में बदलाव नहीं करने का ऐलान किया, जिससे लाखों लोग मायूस हो गए, क्योंकि उम्मीद थी कि इस बार आरबीआई की ओर से राहत मिलेगी, लेकिन राहत के नाम पर आरबीआई ने जो संकेत दिए वो चिंता बढ़ाने वाले हैं। फिलहाल रेपो रेट में बदलाव न होने से home loan, car loan, personal loan या किसी भी तरह का कोई और लोन ले रखा है या लेने की तैयारी कर रहे हैं, उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान किया। उन्होंने ग्लोबल और इंडियन इकोनॉमी के मौजूदा हालात की बात की। महँगाई पर चिंता जताते हुए उन्होंने कहा कि अभी लड़ाई जारी है। आरबीआई गवर्नर ने कहा कि रेपो रेट में बढ़ोतरी के फैसले पर अप्रैल मॉनेटरी पॉलिसी में ब्रेक लगाने का फैसला किया गया है। ये बस एक ठहराव है, काम अभी बाकी है, फुल स्टॉप नहीं बल्कि एक कॉमा। आने वाले दिनों में स्थिति का आंकलन करते हुए मॉनेटरी कमेटी किसी भी तरह का एक्शन लेने में हिचकेगी नहीं। आरबीआई ने इस बार ये राहत वैश्विक अर्थव्यवस्था के हालात और इंडियन इकोनॉमी की बुनियादी स्थिति को देखते हुए दिया है। महँगाई अभी भी एक बड़ी चुनौती है, जिसे देखते हुए आगे आने वाले दिनों में आरबीआई सख्त फैसले ले सकती है। साफ है, आरबीआई ब्याज दर कम करने की जगह बढ़ाने पर विचार कर रहा है, यानी आने वाले दिनों में भी लोगों को किसी तरह की राहत मिलने की उम्मीद नहीं है।
तो फिलहाल दिन भर की खबरों में इतना ही, लेकिन आप देखते रहिए db live. नमस्कार।